हेलो एवरीवन, जी हाँ, transport and communication, transport and communication जो हमारा लेक्चर चल रहा है, मतलब जो पैरेलल चल रहा है मॉडर्न हिस्ट्री के और कंप्यूटर के, ठीक है। ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, उसमें हमारा आज रेलवे ट्रांसपोर्ट हमें पढ़ना है। अंडर किस है? Ministry of railway, government of India, ठीक है। फादर किसको माना जाता है रेलवेज का? जी स्टेफसन, ठीक है। यहाँ पर एक्सप्लेन करने का कोई नहीं है, मतलब यहाँ पर डायरेक्ट फैक्टर्स है, इसलिए मुझे वर्ड बाय वर्ड पढ़ना है। अगर कुछ एक्सप्लेन करने के लिए, ये तो आपको पता है रेलवेज क्या है, तो उसमें एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कब नेशनलाइज्ड हुआ? 1959 में, मतलब गवर्नमेंट के अंडर कब आया? 1951 में, ठीक है। देखना फर्स्ट रेलवे इंडिया, अच्छा इंडिया का क्या कितना नंबर है, मतलब वर्ल्ड में, ठीक है, सेकंड लार्जेस्ट है, याद रखना। लेकिन किस लिहाज से? इंडियन रेलवे है सेकंड लार्जेस्ट, लेकिन दुनिया में ये फोर्थ लार्जेस्ट है। बिजिएस्ट में ये सेकंड लार्जेस्ट है, लेकिन दुनिया में फोर्थ लार्जेस्ट है। पहले पे है यूएसए की रेलवेज, दूसरे पे चाइना, थर्ड में रशिया, और एशिया में है सेकंड, एशिया में है सेकंड, ठीक है। यहाँ पर लिखा है बिजिएस्ट, बिजिएस्ट भी ये सेकंड नंबर पर है वर्ल्ड की, क्योंकि क्या फर्स्ट पे कौन है? चाइना, जहाँ पर एट बिलियन पैसेंजर्स चलते हैं एक साल में एनुअली, और one million, one billion freight, मतलब गुड्स वुड्स कमोडिटी वोडिटीज, ठीक है। फर्स्ट रेलवे मिनिस्टर कौन था इंटरिम गवर्नमेंट का? आसिफ अली, 1946, ठीक है। और उसके बाद फर्स्ट रेलवे मिनिस्टर कौन बना आफ्टर फ्रीडम? जॉन मिथाई, 1947 में। पहली फीमेल रेलवे मिनिस्टर कौन बनी जो रेलवे मिनिस्टर फॉर फीमेल, ठीक है, ममता बनर्जी, कौन? 1999 में, ठीक है। असल में फिर इसने रेलवे बजट 2000 से शुरू किया था, ठीक है। रेलवे बजट वाज स्टार्टेड कब किया था स्टार्टेड? 1924 में। किसने किया था? ब्रिटिश गवर्नमेंट में। लेकिन 2016 में मोदी गवर्नमेंट हमारी मर्ज कर देती है रेलवे बजट को किसके साथ? यूनियन बजट के साथ। कब? Central government merged railway budget with union budget. First train, अच्छा कब, मतलब 2017 से, ठीक है। पहली ट्रेन कब चली थी हमारे इंडिया में? पहली ट्रेन जो चली थी नाइनटीन एटीन हंड्रेड थर्टी सेवन में, एटीन हंड्रेड थर्टी सेवन में। कहाँ से? रेड हिल, उस ट्रेन का नाम ही पड़ गया फिर रेड हिल में, ठीक है। लेकिन असल में फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन क्वेश्चन आता है कब चली? 1853 में। It covers 34 kilometre. कौन था तब इंडिया का गवर्नर जनरल? लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। अच्छा कहाँ से? बोरी बंदर से लेकर थैन, ये सिर्फ बम्बई, बम्बई में चली, तब का बम्बई आज का बम्बई सिर्फ, ठीक है।
उसके बाद वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे जंक्शन कौन है? हुबली जंक्शन। कौन है? हुबली जंक्शन 2021 में आया है ये। पहले था हमारा गोरखपुर जंक्शन। ये क्वेश्चन आता है वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रेलवे जंक्शन, मतलब अगर क्वेश्चन आता है तो हुबली जंक्शन है, ठीक है। पहले इसे पहले गोरखपुर था, ठीक है। अगर ये आ गया, ये ऑप्शन में ना हो तो आप ये टिक कर लेना, ठीक है। अगर ये हुआ तो वो तो अच्छा ही है, ठीक है, क्योंकि फिर अच्छा लार्जेस्ट या बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है? हावड़ा रेलवे स्टेशन। कौन है? वेस्ट बंगाल का हावड़ा रेलवे स्टेशन। इससे पहले कौन था? मथुरा। क्या बिजिएस्ट या लार्जेस्ट कौन था पहले? मथुरा, मथुरा यूपी का। अगर ये आया लार्जेस्ट या बिजिएस्ट, तो अगर ये ऑप्शन में ना हुआ, हावड़ा ना हुआ, तो आप ज़रूरी कन्फर्म मथुरा को लगाना। लॉन्गेस्ट ट्रेन कौन है? वैसाखी, ठीक है। या इससे पहले कौन थी? शीशनाग, ठीक है। ये तो मुझे नहीं लगा ये क्वेश्चन आएगा। अच्छा, longest train tunnel in India कौन है? इन इंडिया में 11.2 किलोमीटर पीर पंजाल रेलवे टनल, किस पे? जो हमारे चिनाब ब्रिज पे है। जब हम रिवर सिस्टम पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा। एशिया का लॉन्गेस्ट टनल कौन है? शिकान। क्या है उसका नाम? शिकान, ये जापान में है, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर बताता हूँ आप मतलब इंडियन रेलवेज़ की कुछ कंट्रीब्यूशन, कौन कौन रेलवे, याद रखना हमें ये क्यों पढ़नी है, अगर अदरवाइज़ हमारे पास इतनी रेलवेज़ हैं, लेकिन हमें कौन कौन रेलवेज़ इसलिए पढ़नी है। ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1998 में ये केम इनटू फोर्स आई, मतलब तब से चलने लगी। 706 किलोमीटर लॉन्ग रेल रूट था ये, रोहा महाराष्ट्र से लेकर मंगलुरु कर्नाटका तक, बीच में आया इनके गोवा, तीन स्टेट से ही चलता है। कितने स्टेट से? तीन, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा, ठीक है, इन तीन स्टेट से चलता है। कौन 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 रेलवे में देखना, ये इंडियन इंजीनियर्स ने बनाया। किन ने बनाया? इंडियन इंजीनियर्स में। इसमें क्रॉस किए 146 रिवर्स, जो छोटे छोटे या स्ट्रीम्स, 200 ब्रिजेस बनाए इस पे और 91 टनल्स। ये बहुत ही सख्त काम था, इसलिए क्या कौन कौन रेलवेज ज़्यादा, मतलब तभी यहाँ पर एक्सप्लेन करना पड़ गया, ठीक है। और इंडियन इंजीनियर्स ने बनाया, ठीक है। गेजेस याद रखना, Indian railway has been divided into three categories, तीन कैटेगरी गेजेस में on the base of width. ये मतलब हमारे ये रेलवे ट्रैक होता है, वो ट्रैक कितना बड़ा है, यहाँ से यहाँ कर कितनी विड्थ है, इसको हम बोलते हैं गेजेस, ठीक है। ये तीन टाइप के हैं, broad gauge, metre gauge and narrow gauge. सबसे पहले ब्रॉड गेज, ब्रॉड गेज होता है 1.6 मीटर, मतलब डेढ़ मीटर का, ठीक है, और उससे उससे अलावा थोड़ा सा, ठीक है। अच्छा, मीटर गेज, मीटर गेज मतलब मीटर गेज वहीं से मीटर गेज, ठीक है। और नैरो गेज याद रखना सबसे ज़्यादा है, ज़्यादा जो मतलब हमारे इंडिया में है वो है metre gauge, broad gauge, sorry broad gauge. पहले होता था मीटर गेज, ये 1659 किलोमीटर अब लेंथ की गई है, ट्वेंटी ज़ीरो टू किलोमीटर किसकी है? मीटर गेज की। और कुछ ही सिक्सटीन हंड्रेड कुछ मतलब क्या लेक sixteen hundred zero four kilometre किसकी है? नैरो गेज की। दिस कैटेगरी, ये जो कैटेगरी है फाउंड इन हिली एरिया में, जो हिली एरिया में वहाँ पर नैरो गेज होता है, ठीक है, ज़्यादा नैरो गेज होता है। अगर फिर हम मीटर गेज इतना ले जाए तो ब्रॉड गेज इतना होगा, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कैटेगरीज। देखना अब ये कब इंडियन गवर्नमेंट ने लिया, इंडियन, अच्छा development of Indian railways project Unigauge was launched, कब लॉन्च हुआ? By Indian railways first April 1992 में। कब? First April 1992। Conversion of metre gauge to narrow gauge, ठीक है, 1992 में। मैंने क्यों, मैंने पहले कहा था मीटर गेज, मीटर गेज में पहले सबसे ज़्यादा होता था, ठीक है, लेंथ, लेकिन 1992 के बाद अब क्या इन लोगों ने कहा कि नहीं हमें ब्रॉड गेज करना चाहिए। अब हमारे यहाँ पर है next metro rail. First metro rail है कोलकाता में 1984 में। क्या 1984 में फर्स्ट मेट्रो जो मेट्रो मेट्रो रेल है वो इंडिया में आई, ठीक है। चलिए बिजिएस्ट या लार्जेस्ट मेट्रो है दिल्ली मेट्रो, ठीक है। अच्छा न्यूएस्ट मेट्रो है पुणे मेट्रो, ठीक है। स्मॉलेस्ट मेट्रो है कानपुर मेट्रो, ठीक है। ये तो ऐसे डायरेक्ट याद ही करना है। फुल्ली प्राइवेटली फाइनेंस्ड मेट्रो है गुरुग्राम, ठीक है। फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन 1925 में विक्टोरिया टर्मिनस में मुंबई में चली थी, ठीक है। लॉन्गेस्ट ट्रेन का रूट जो है, longest train route from Dibrugarh Assam to Kanyakumari Tamil Nadu तक four hundred four thousand eighty two kilometre. ये जो ट्रेन चलती है वो चलती है एटी एटी आवर्स में, ठीक है। कितने आवर्स में? एटी। इसका नाम है विवेक एक्सप्रेस, याद रखना, फिर यहाँ से बताऊंगा। लॉन्गेस्ट ट्रेन रूट इंडिया में है कौन? डिब्रूगढ़ आसाम से लेकर कन्याकुमारी तमिलनाडु तक कौन ट्रेन चलती है? ट्रेन का नाम है विवेक एक्सप्रेस। ट्रेन का ट्रेन का नाम है विवेक एक्सप्रेस, ठीक है, याद रखना। इसके बाद बोरी बंदर, ये पहला रेलवे स्टेशन है इंडिया का, ठीक है। Longest running superfast express India की कौन है? वो है चलती है सिलचार आसाम से लेकर तिरुवनंतपुरम केरला तक, अरुणोई इसका नाम है, अरुणोई एक्सप्रेस। ये लॉन्गेस्ट रनिंग फास्टेस्ट ट्रेन है, ठीक है। लेकिन फास्टेस्ट जो मतलब फर्स्ट इंडिजिनस बुलेट ट्रेन जो इंडिया की है और इंजन लेस ट्रेन है, यह है Vande Bharat express, Vande Bharat express. Indigenous first built train कौन सी है इंडिया की? वंदे मातरम, वंदे भारत एक्सप्रेस, ठीक है। इसका इसका एक और नाम है ट्रेन 18, पहले इसका नाम था। स्पीड क्या रहती है इसकी? 130 किलोमीटर किलोमीटर पर आवर, ठीक है। फास्टेस्ट ट्रेन इंडिया की है, उसका नाम है Gatimaan express Gatimaan express Gatimaan express 160 kilometre, ठीक है, पर आवर में चलती है। फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन कौन सी थी? लखनऊ टू दिल्ली, इसका नाम था तेजा एक्सप्रेस, ठीक है। जो मतलब क्या, लखनऊ से लेकर दिल्ली, कब? 2000 अक्टूबर 2019 में प्राइवेट हुई, ठीक है। फर्स्ट फीमेल ड्राइवर क्या? शुरुखाना यादव, ठीक है, 1980 1988 में बनी, ठीक है। World's highest railway bridge Chenab bridge, ठीक है। वर्ल्ड का हाईएस्ट, लार्जेस्ट अलग होता है, लॉन्गेस्ट अलग होता है। हाईएस्ट मतलब हाइट पे, लार्जेस्ट मतलब खुला, ठीक है। लॉन्गेस्ट मतलब लॉन्गेस्ट मतलब यहाँ से यहाँ, सॉरी सॉरी, यहाँ से यहाँ तक ये हो गया लॉन्गेस्ट। लार्जेस्ट मतलब ये विड्थ, यहाँ से यहाँ तक अगर है इसको हम लार्जेस्ट बोलते हैं। हाईएस्ट मतलब उत ऊपर हाइट पर, हाइट पर मतलब हाइट पर कौन सा है? वर्ल्ड्स हाईएस्ट रेलवे ब्रिज कौन सा है? चिनाब ब्रिज, जो बनिहाल कटरा रेल लाइन पे है, ठीक है। अच्छा, इंडियाज फर्स्ट सी ब्रिज कहाँ पर है? पंबन ब्रिज। कहाँ पर है? पंबन ब्रिज तमिलनाडु में। फर्स्ट रेल म्यूजियम कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। फर्स्ट सीएनजी ट्रेन कहाँ पर चली? हरियाणा में। कहाँ पर? Compression natural gas CN मतलब इस पे चलने वाली ट्रेन, ठीक है। First railway line constructed PP PPP model मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल, ठीक है, कहाँ पर है? गुजरात में। अच्छा, फर्स्ट फुली एसी ट्रेन कौन थी? Purva express, Purva express. Most expensive and luxury, most expensive and luxury train कौन है? महाराजा एक्सप्रेस। मैं क्यों फास्ट फास्ट बोलता हूँ पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ फैक्ट्स है, समझाने के लायक कुछ भी नहीं है, डायरेक्ट ही है। अच्छा, डायमंड क्वाड्रिलेटर मैंने आपको बताया था, गोल्डन क्वाड्रिलेटर किन के, जब रोड सिस्टम बढ़ाया था तब मैंने बोला था चार सिटीज़, क्या? नॉर्थ में दिल्ली, ईस्ट में कोलकाता, वेस्ट में मुंबई और साउथ में बोला था मैंने आपको चेन्नई, ठीक है। ये था गोल्डन क्वाड्रिलेटर। इसी तरह है डायमंड क्वाड्रिलेटर। डायमंड क्वाड्रिलेटर किन में है? ट्रेन्स में। ये अभी लेकिन प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ, ये 2023 या 24 में कंप्लीट होगा, जब अनाउंस होगा तब पता चल जाएगा, तब आप तो करंट अफेयर्स के साथ डेली मतलब रहोगे तो पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी नहीं हुआ, अभी चल रहा है इस पे काम, कौन? डायमंड क्वाड्रिलेटर, ठीक है। रेलवे जोन्स, इंडिया में कुल कितने रेलवे जोन्स है? 18 रेलवे जोन है। कितने? 18 रेलवे जोन है। लेटेस्ट है साउथ कोस्ट विशाखापट्टनम एटीन्थ वन, ठीक है। अभी मैं 18 के 18 दिखाऊंगा आपको। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंडियन कुछ रेलवेज आती है, ये दो हमारे पास क्या मतलब Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus and mountain railway mountain railway, ये जो मतलब ये इसमें आती है, इसी जोन में आती है। कौन कौन सी है, ठीक है, जो मतलब यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आती है। दार्जिलिंग जो 1919 में आई, ठीक है, वेस्ट बंगाल की है। नीलगिरी ऊटी तमिलनाडु की है 2005 में आई। कालका शिमला रेलवे स्टेशन जो 2018 में आई। ये UNESCO UNESCO world heritage site में आई है, ठीक है, ये इंडियन रेलवेज है, ठीक है। फिर एक बार बताता हूँ, अगर क्वेश्चन आ जाए तो दार्जिलिंग, नीलगिरी और कालका रेलवे स्टेशन, ठीक है। नेक्स्ट, स्लोवेस्ट ट्रेन इंडिया की मेट्टुपलयम ऊटी नील नीलगिरी ये ट्रेन जाती है, पैसेंजर ट्रेन है, ठीक है, स्लोवेस्ट ट्रेन है, सिर्फ टेन किलोमीटर पर आवर जाती है। हाईएस्ट रे, रेलवे स्टेशन कहाँ पर है? दार्जिलिंग में, ठीक है। अच्छा, रेल व्हीकल्स कहाँ पर चलने लगी? कोलकाता में, मतलब छोटी छोटी गाड़ियाँ उस पर चल रही है, ठीक है। ये वाटरवेज आज नहीं, वाटरवेज कल होगा, ठीक है। चलिए, ये रहे एटीन जोन्स, ठीक है, हमारे रेलवेज के, ठीक है, मतलब Indian zones of Indian railways, ठीक है। ये मतलब आप लोग फिर बाद में याद कर लेना। रेलवे जोन्स, उनके कोड्स, हेडक्वार्टर्स, अच्छा क्रिएटेड ऑन कब, और रेलवे डिविजन्स, ठीक है। सबसे पहले सेंट्रल रेलवे, ये इसका सेंट्रल में है मुंबई, मतलब मुंबई में, ठीक है। ये आपको या ये अगर क्रिएटेड ऑन याद रखोगे, मतलब थोड़ा एक बार देख लोगे कोई बात नहीं है, वरना लेटेस्ट वाला आता है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट ईस्टर्न में है कोलकाता, सेंट्रल का हेडक्वार्टर है हाजीपुर, और ईस्ट कोस्ट का भुवनेश्वर, नॉर्थ जोन का न्यू दिल्ली, सबसे बड़ा नॉर्थ जोन वाला, ठीक है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा है ये। अच्छा, नॉर्थ सेंट्रल ये इसमें इलाहाबाद, जिसको आप प्रयागराज बोलते हैं, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न में गोरखपुर, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर में गुवाहाटी, ठीक है। नॉर्थ वेस्ट में जयपुर, न अच्छा साउथ में चेन्नई, साउथ ईस्ट में कोलकाता, साउथ ईस्ट सेंट्रल में बिलासपुर, स, अच्छा साउथ सेंट्रल में, उसके बाद साउथ सेंट्रल में ये सिकंदराबाद, ठीक है, सिकंदराबाद, साउथ सेंट्रल में सिकंदराबाद, साउथ वेस्टर्न में हुबली, ठीक है, और साउथ कोस्ट में विशाखापट्टनम, याद रखना ये वाला याद रखना, विशाखापट्टनम वाला याद रखना, ये है विशाखापट्टनम, ठीक है। वन सेकंड, चलिए ये है विशाखापट्टनम, ठीक है। कब बना? Twenty seventh of February two thousand nineteen में, ठीक है, ये लेटेस्ट है, ठीक है। अच्छा वेस्ट, एक मिनट रुकना, एक मिनट रुकना, ये अब ठीक है। अच्छा वेस्टर्न सेंट्रल में जबलपुर, ठीक है, वेस्टर्न में मुंबई, ठीक है। और ये रहा सारा आपके पास एटीन के एटीन जोन, और किस किस में क्या क्या आता है ये मैंने आपको बता दिया।
ये रही रेलवे डिविजन्स। अब अगर आपको पढ़नी है तो यहाँ से अच्छे से आप मतलब धीरे धीरे स्क्रॉल करके अच्छे से ये ये चलिए मैं दिखा देता हूँ यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, आप लोग पढ़ लेना। और इसके बाद आपको क्या करना है, जब भी वीडियो देखो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, इम्प्रूवमेंट इम्प्रूवमेंट लाने की कहाँ पर ज़रूरत है वो मुझे बताओ। VLW के लिए फ्री कोर्स मतलब कोर्स है यहाँ पर, और हर वक्त ये फ्री होगा, कभी भी इस पर पेड कोर्स नहीं होगा। इंशाल्लाह सबसे अच्छा कंटेंट दूंगा, मुख्तसर कंटेंट दूंगा। आप यही रेलवेज़ पढ़ लेना किसी भी चैनल से या कहीं पर देखना, आपको तीन से चार घंटों में मिलता है। यहाँ पर इतना मुख्तसर मिलता है, इतना अच्छा मिलता है, ठीक है, जहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, ठीक है। बाकी थैंक यू सो मच. अगर आप मतलब जब भी मेरे साथ आप ज्वाइन करना चाहते हो, मतलब मेरे मतलब जो भी वीडियो होगा उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप चेक किया करो, वहाँ पर टेलीग्राम का अगर किसी को पीडीएफ ज़रूरत है तो उसको टेलीग्राम पे आना पड़ेगा, ठीक है। टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, ठीक है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है double eight two five zero one two eight seven one, ठीक है। इस पे मतलब आप मैसेज करो, वहाँ पर मतलब आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगे और मैं ग्रुप में आप, आपको ज्वाइन करूँगा वहाँ पर। लेकिन कुछ बच्चे क्या करते हैं, ग्रुप में दूसरों को मैसेज करते हैं, ठीक है। आप किसी को मैसेज मत करो, आप मुझे करो मैसेज, मैं कन्फर्मली आपको मतलब आपकी हेल्प करूँगा। और रही बात मतलब आप, आप बाकी आप मेरे साथ जुड़े रहे VLW के लिए। मैं यहाँ पर पूरा कोर्स और जितना भी कुछ भी थोड़ा रह गया मैं आपको बताऊंगा, आप कैसे पढ़ोगे, कहाँ कहाँ से पढ़ोगे, कौन सी बुक इस्तेमाल करोगे जो आपके लिए बेस्ट होगी, ठीक है। बाकी थैंक यू सो मच.